स्वागत है आप सभी का एक न्यू वीडियो पर। देखिए MP Board में एक ऐसे सब्जेक्ट का एग्जाम भी होता है जो कि काफ़ी कम बच्चे देते हैं, यानी कि काफ़ी कम बच्चे इस सब्जेक्ट को चूज़ करते हैं। एंड ऐसा नहीं है कि इस सब्जेक्ट का कोई वेटेज नहीं है, MP Board ऑफिशियली इसको एज अ मेन सब्जेक्ट बच्चों को प्रोवाइड करता है, कुछ बच्चे चूज़ करते भी हैं, प्रॉपर इसका बोर्ड एग्जाम होता है। एंड अगर इस सब्जेक्ट के पूरे सिलेबस की बात करें तो MP Board के अकॉर्डिंग इसमें बस चार ही चैप्टर हैं, चार ही चैप्टर से पूरे सत्तर नंबर का पेपर डिजाइन होता है। तो आप सोच रहे होगे ऐसा कौन सा सब्जेक्ट है, तो मैं बात कर रहा हूँ आईपी की। अगर आप कॉमर्स स्ट्रीम से हैं तो आपके पास ये ऑप्शन होता है कि आप अपना इकोनॉमिक्स को हटा के आईपी चूज कर सकते हैं, या फिर आप इकोनॉमिक्स को हटा के मैथ्स भी चूज कर सकते हैं। आप कुछ एडिशनल सब्जेक्ट अपने चूज कर सकते हैं जो कि आपके एज अ मेन सब्जेक्ट ही काउंट किए जाएंगे, आपके बोर्ड एग्जामिनेशन में इसके मार्क्स भी जोड़े जाएंगे। एंड जरूरी नहीं है कि आप इसको एज अ मेन सब्जेक्ट he choose करें, आप चाहें तो इसको एडिशनल सब्जेक्ट भी चूज कर सकते हैं। अगर आप इसमें पास हो जाएंगे तो आपकी मार्कशीट में शो होगा, पास नहीं होंगे तो मार्कशीट में शो नहीं होगा। तो आईपी एक ऐसा सब्जेक्ट है जो कि बहुत ही कम बच्चे चूज करते हैं, क्योंकि ये सब्जेक्ट थोड़ा सा टेक्निकल होता है। अब इसको आप टफ तो नहीं कहेंगे आज के टाइम में, क्योंकि अगर आप स्मार्टफोन यूज़ कर रहे हैं, लैपटॉप यूज़ कर रहे हैं, कंप्यूटर यूज़ कर रहे हैं, तो आज के टाइम में ये सब्जेक्ट उतना ज़्यादा टफ नहीं माना जाता है। पुराने टाइम में अगर आप देखते तो ये सब्जेक्ट काफ़ी ज़्यादा टफ होता था, इस कारण से इसका ज़्यादा ट्रेंड होता नहीं है। पर जो बच्चे चूज़ करते हैं वो पढ़ाई करते भी हैं। पर बात यही आती है कि ये जो सब्जेक्ट है इसकी तैयारी हमें कहाँ से करनी चाहिए, क्योंकि सीबीएसई बोर्ड का सिलेबस डिफरेंट है, MP Board का डिफरेंट है। एंड यूट्यूब पर आप देखोगे तो MP Board का कोई भी इस सब्जेक्ट का कंटेंट आपको प्रोवाइड नहीं करेगा। काफ़ी रेयर केस में आपको इसका कहीं पर कंटेंट दिख जाएगा। एंड यूट्यूब तो छोड़िए, MP Board भी इस पर ज़्यादा ध्यान नहीं देता है, ना ही इसके प्रैक्टिस सेट पेपर आए हैं, ना ही इसकी क्वेश्चन बैंक जारी हुई है इस बार। पर हाँ, एक ऐसा ना MP Board ने जरूर से किया है, MP Board ने आपको आईपी का ब्लूप्रिंट दे दिया है, उसमें बता दिया है कि चार ही चैप्टर है, यानी कि सिलेबस आपको बता दिया है, एंड उन चैप्टर में से कितना कितना पेपर में आएगा वो आपको बता दिया है। तो ऐसी कंडीशन में आपको कहाँ से तैयारी करनी चाहिए, कौन से बुक से आपको पढ़ना चाहिए, ऑब्जेक्टिव कहाँ से आएंगे, क्वेश्चन कहाँ से आएंगे, किस टाइप के क्वेश्चन आएंगे, सारी चीज़ें मैं आपको आगे बताता हूँ। वीडियो में एंड तक बने रहिए, नहीं तो सब्सक्राइब जरूर से कर दीजिएगा, नोटिफिकेशन आइकन ऑन करके रखिएगा। MP Board एग्जामिनेशन के ऐसी इन्फॉर्मेटिव वीडियोस मैं आपको यहाँ पर देता रहूंगा। अब देखिए, आईपी जैसे सब्जेक्ट में आपको कुछ भी नया पढ़ने की जरूरत नहीं है, क्योंकि MP Board की तरफ से इस सब्जेक्ट पर काफ़ी कम ध्यान दिया जाता है। देख ही रहे हैं आप, ना ही इसके प्री बोर्ड के प्रैक्टिस सेट पेपर आए हैं, ना ही इस बार क्वेश्चन बैंक जारी की गई है। पता है MP Board को कि काफ़ी कम बच्चे इसको चूज करते हैं, तो आपका जो पेपर डिजाइन होता है उसमें भी वही क्वेश्चन पूछे जाते हैं जो कि हमेशा से पूछे जा रहे हैं, यानी कि क्वेश्चन ज़्यादा नए आते नहीं है, बस आपको यहाँ पर सिलेबस का ध्यान रखना पड़ता है, क्योंकि ये सब्जेक्ट ऐसा है जिसमें टाइम के साथ चीज़ें अपडेट होती रहती हैं, यानी कि सिलेबस चेंज होता रहता है। अभी आखिरी बार दो हज़ार बीस में हुआ था, उसके बाद अभी तक तो नहीं हुआ है, फिर भी MP Board ने आपको ब्लूप्रिंट दिया है, आप अभी स्क्रीन पर देख ही रहे हैं। ये चार चैप्टर आपको बताया जा रहा है, यानी कि चार चैप्टर बड़े बड़े टॉपिक है, इनके अंदर काफ़ी कुछ है। पूरा वेटेज आपको बताया जा रहा है कि इन्हीं चार टॉपिक से, यानी कि इन्हीं चार चैप्टर से आपका पूरा पेपर डिजाइन किया जाएगा। सत्तर नंबर का आपका पेपर आएगा, तीस नंबर का आपका प्रैक्टिकल होगा। तो यहाँ पर एक चीज़ तो अच्छे से समझ में आ रही है कि आईपी जैसे सब्जेक्ट में प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर यानी कि पुराने पेपर काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होते हैं, क्योंकि यहाँ पर जो क्वेश्चन है वो रिपीट होने के काफ़ी चांसेस होते हैं। MP Board भी ज़्यादा कोई टफ पेपर नहीं बनाता है इसका, क्योंकि पता ही है MP Board को कि काफ़ी कम बच्चों को इसका एग्जाम देना है, एंड ऊपर से चार ही चैप्टर हैं, तो उनमें से कितने ज़्यादा क्वेश्चन बन जाएंगे। तो जो मेन मेन टॉपिक है उनसे हर बार क्वेश्चन पूछे जाते हैं। अब आपको यहाँ पर करना क्या है, कहाँ से आपको पढ़ाई करनी है वो मैं आपको बता देता हूँ। फर्स्ट मैंने आपको बता दिया कि आपको प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर देखने हैं, पर इसके जो प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर है वो भी आपको कहीं आसानी से नहीं दिखेंगे। तो मैं कोशिश करूंगा कि टेलीग्राम पर पोस्ट कर दूं। अगर आपने ज्वाइन नहीं किया है टेलीग्राम ग्रुप तो जरूर से ज्वाइन करके रखिएगा, क्योंकि वहां पर मैं आपको आईपी के कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन भी भेजूंगा। कुछ मैं आपको यहाँ पर अटैच कर देता हूँ वीडियो में, पूरे तो मैं यहाँ पर कर नहीं सकता हूँ, तो आधे मैं आपको वहाँ पर भेज दूंगा। और मैं आपको एक क्वेश्चन बैंक भी प्रोवाइड करूंगा जो कि एमपी बोर्ड की नहीं रहेगी, ये रहेगी जीपीएच की। अब देखिए आईपी ऐसा सब्जेक्ट है, ना ही इसकी परीक्षा बोध आती है, ना ही परीक्षा अध्ययन आती है, ना ही प्रॉपर बुक आती है, ना ही गाइड आती है। यहाँ तक कि एमपी बोर्ड ने भी इसके प्री बोर्ड के पेपर नहीं दिए हैं। एंड अगर आप आईपी के प्रीवियस ईयर के टॉपर्स की कॉपी देखोगे वो भी आपको शो नहीं की जाती है। तो फिर कुछ ही अच्छा कंटेंट बचता है, जिनमें से जीपीएच की क्वेश्चन बैंक एक अच्छा सोर्स है। वैसे तो मार्केट में काफी सारे बुक्स आती हैं, गाइड्स आती हैं, पर दिक्कत यही आती है कि उनमें आपको प्रॉपर सिलेबस नहीं दिया जाता है एमपी बोर्ड के अकॉर्डिंग। मैंने आपको बताया ही था कि इसका जो सिलेबस है वो टाइम टू टाइम चेंज होता रहता है। साथ में सीबीएसई का भी डिफरेंट है, तो कुछ बुक में आपको सीबीएसई का भी पार्ट दिया रहता है। पर एमपी बोर्ड के अकॉर्डिंग देखा जाए तो जीपीएच के क्वेश्चन बैंक पर आप भरोसा कर सकते हो। ये पूरी क्वेश्चन बैंक का पीडीएफ मैं आपको टेलीग्राम पर पोस्ट कर दूंगा, साथ में कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन भी दे दूंगा। आप बस उनको पढ़ के जाएंगे, आप आईपी में अच्छा खासा स्कोर कर जाएंगे, क्योंकि आईपी में हमेशा से वही क्वेश्चन आते हैं, मेन मेन टॉपिक से क्वेश्चन आते हैं, कुछ भी नया क्वेश्चन नहीं आता है। एंड अगर कुछ नए क्वेश्चन आ भी जाते हैं तो उनके जो वर्ड्स है वो आपने कहीं ना कहीं पर जरूर से सुने होंगे, क्योंकि मैंने आपको बता ही दिया है आईपी है टेक्निकल सब्जेक्ट। अगर आप कंप्यूटर यूज़ कर रहे हो, लैपटॉप यूज़ कर रहे हो या फिर आप अपना स्मार्टफोन भी यूज़ कर रहे हो तो वो वर्ड्स आपने कहीं ना कहीं पर सुने होंगे। आप अपने ओन वर्ड्स में भी उसका आंसर बना के कर सकते हो, कहीं पर कोई नंबर नहीं काटे जाएंगे, क्योंकि आईपी की जो कॉपी चेक करते हैं जो टीचर होते हैं उनको भी उतना ज़्यादा नहीं पता होता है। आप खुद ही सोचिए गवर्नमेंट स्कूल के टीचर्स हैं, पर इसका ये मीनिंग नहीं है कि आप वहाँ पर कुछ भी कहानी बना के आ जाओ, क्योंकि जो कॉपी चेक कर रहा होता है उसके पास एक प्रॉपर आंसर की होती है। तो देखिए आपको यहाँ पर तीन चीज़ें समझनी है। फर्स्ट तो आपको प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन पेपर देखने हैं, उनमें कौन कौन से क्वेश्चन आए थे, वो आपसे बन रहे हैं या फिर नहीं बन रहे हैं। सेकंड देखनी है आपको जीपीएच के क्वेश्चन बैंक, जो कि मैं आपको टेलीग्राम पर पोस्ट कर दूंगा। थर्ड आपको देखना है इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, जो कि मैं आपको टेलीग्राम पर ही पोस्ट करूंगा। तो ये तीन चीज़ आप देख के जाइएगा, आपका आईपी का जो पेपर है वो काफ़ी अच्छा हो जाएगा। तो ज़्यादा परेशान मत होइए इस सब्जेक्ट में, वैसे भी टेक्निकल सब्जेक्ट है। एंड अगर आज के टाइम में आप स्मार्टफोन यूज़ कर रहे हो एंड आज की जो जनरेशन है वो इतना तो जानती है कि वो आईपी का पेपर बिना पढ़े भी कर सकती है। बाकी आपको थोड़े बहुत क्वेश्चन तो देखने ही पड़ेंगे कि किस टाइप के क्वेश्चन आते हैं, तो वो आप पढ़ाई करके जाइएगा। आज की वीडियो में इतना ही। कोई डाउट आता है कमेंट करके पूछ सकते हैं, या फिर आप मुझसे इंस्टा पर डीएम करके बात भी कर सकते हैं।